धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। भारतीय महिला के लिए अपनी आन बान और शान और अपना सम्मान सबसे बड़ी चीज़ होती है, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो। आपने फिल्में खूब देखी होंगी, फिल्मों में तमाम ये डायलॉग आया, ठाकुर साहब मैं अपनी आबरू पे आँच नहीं आने दूंगी, अपनी जान दे दूंगी। और पता चला कि वो अपने पेट में खंजर घोंप लेती है, जान दे देती है, लेकिन सती हो जाती हैं, जान दे देती हैं, लेकिन किसी को अपनी ऐसे इज्जत पर हाथ डालने नहीं देती। यही सीन आपने फिल्मों में देखा होगा कि माएँ जो हैं वो भी मदर इंडिया की भूमिका में दिखाई देती हैं। अगर बेटा गलत होता है तो साफ कहती हैं कि हमें ऐसे बेटे का साथ देने की ज़रूरत नहीं, उसे फांसी दे दीजिए। मदर इंडिया में आपने देखा नरगिस ने अपने बेटे सुनील दत्त को इसलिए गोली मार दी कि वो गांव की एक बेटी जो लाला की बेटी है उसको उठा के ले जाने की कोशिश करता है, यानी कि गांव की इज्जत से खिलवाड़ करता है। वहाँ वो मदर इंडिया बन जाती हैं और ये फिल्म इतनी ज़बरदस्त हिट होती है कि उन्नीस सौ अट्ठावन में ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हो जाती है, भारत की पहली फिल्म जो ऑस्कर में गई। क्यों? क्योंकि वहाँ भारतीय महिला का, भारतीय माँ का एक रूप पूरी दुनिया के सामने गया कि अगर इज्जत पे बात आएगी ना तो अपने हाथों से एक माँ अपने बेटे को मौत के घाट उतार सकती है, लेकिन जलालत बर्दाश्त नहीं करेगी। यहीं से सवाल पैदा होता है कि अब वो माएँ कहाँ हैं?
मुआवजा बनता है मेरे बच्चों को देना और बिना जमानत के मेरे बच्चे छोड़ाइए।
भारतीय समाज में वो माएँ क्यों नहीं दिखाई दे रही हैं?
क्या मेरी मांग गलत है? मेरे परिवार का पैसा नहीं खर्च होगा, हरामी नहीं होगी, मेरे बच्चे बलात्कारी नहीं है।
एक वर्ग विशेष ऐसा उभर आया है, उस तरफ से ऐसी माएँ नहीं दिखाई दे रही हैं, लेकिन एक वर्ग विशेष ऐसा है जिसकी तरफ से वो माएँ दिखाई दे रही हैं। सवाल पैदा होना ज़रूरी है कि क्या ये बहुसंख्यकवाद के टशन में जी रही हैं, इसलिए ये मदर इंडिया बनने की कोशिश नहीं कर रही हैं, और दूसरी तरफ जो हैं वो अल्पसंख्यकवाद के डर में जी रही हैं, उन्हें पता है कि अगर वो ऐसा नहीं बोलेंगी तो हो सकता है और भी परिवार को और भी समाज को नुकसान हो, इसलिए वो इससे गुरेज नहीं कर सकती, वो मदर इंडिया अपने आप को दिखाती हैं। ये सवाल इसलिए खड़ा हुआ है क्योंकि हाथरस में पंचायत की गई है, जिन लोगों पे आरोप लगा है वो एक के बाद एक के बाद एक पंचायत कर रहे हैं। कल राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के सामने भी उन्होंने हंगामा करने की कोशिश की। पंचायत करके उन्होंने साफ कहा कि हमारे लोग बेगुनाह हैं, सीबीआई जांच होनी चाहिए। तो इतनी ढीठता से वो अपनी बात रख रहे हैं। कोई महिला मदर इंडिया सामने नहीं आ रही है जो कह रही है कि अगर मेरा बेटा दोषी हो तो उसे फांसी पे चढ़ा दो। सवाल खड़ा होना लाजमी है। कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूं, जैसे पहली तस्वीर मुझे लगता है आपको मध्य प्रदेश के मंदसौर वाली देखनी चाहिए। दो हज़ार अठारह में तस्वीर हमारे सामने आई थी जब यहाँ पे एक आठ साल की हिंदू लड़की के साथ, मैं धर्म बताते हुए खबर कर रहा हूं, हालांकि पत्रकारिता के सिद्धांत नहीं, लेकिन आपको समझ आना चाहिए, हिंदू लड़की के साथ रेप हुआ, रेप के बाद उस बच्ची की हत्या कर दी गई। आरोप इरफान नाम के मुस्लिम लड़के पे लगा, जिसके बाद आप स्क्रीन पर देखिए मुस्लिम समाज ने साफ कह दिया कि इसको फांसी दे दो, हम लोग इसको अपने कब्रिस्तान में भी जगह नहीं देंगे। ये पूरा मुस्लिम समाज निकल के आया। बावजूद इसके, मुस्लिम समाज के इस स्टैंड के बावजूद कुछ लोग हिंदूवादी होने का दम भरते हुए सड़कों पर प्रदर्शन करते रहे और कहते रहे कि मुसलमान ने हिंदू की बेटी के साथ रेप किया और उसके बाद उसकी हत्या कर दी। अब दूसरी तस्वीर देखिए, आपके सामने लेके चलता हूँ। दिसंबर 2019 की ये तस्वीर है, हैदराबाद का मामला है। गैंग रेप की शिकार हुई वो महिला डॉक्टर जो स्कूटी पे सवार होकर अपने घर से निकली। किडनैप के बाद उसके साथ इस वारदात को अंजाम दिया गया और जलाकर उसकी हत्या कर दी गई। इस मामले में चार आरोपी पकड़े गए। चारों आरोपी के नाम देखिएगा, आपको समझ आ जाएगी चीज़ें मैं क्या आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ। शिवा, नवीन और केसवुल, ये तीनों नाम जो हैं मुस्लिम नहीं हैं, यानी कि नॉन मुस्लिम नाम है। एक नाम मुस्लिम था, मोहम्मद आरिफ। जब ये नाम सामने आया तो उसकी माँ भी सामने आई। उसकी माँ ने कहा, मेरे बेटे को फांसी दे दो, मेरा बेटा अगर ऐसा कर रहा है, मेरे बेटे ने जघन्य अपराध किया है तो मेरे बेटे को फांसी चढ़ा दो। वहाँ समाज कह रहा है कि हम इसको फांसी के बाद अपने कब्रिस्तान में जगह नहीं देंगे। यहाँ ये माँ कह रही है कि इसको फांसी दे दो। लेकिन ऐसी आवाज़ें दूसरी तरफ से क्यों नहीं आ रही? वो दूसरी तरफ क्या है वो थोड़ा सा देख लीजिए। सबसे पहली तस्वीर अगर मैं आपके सामने रखूं तो ज़्यादा बेहतर होगी। उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं तो उन्नाव का जिक्र कर लिया जाए। उन्नाव में कुलदीप सिंह सेंगर बीजेपी का नेता, विधायक है, दोषी साबित हो चुका है, अब सजा सुनाई जा चुकी है उसको उम्र कैद की। हाई कोर्ट में वो अपील के लिए जा चुका है और एक नहीं दो दो मामले में उसको सजा सुनाई जा चुकी है, गैंगरेप वाले मामले में भी, हत्या वाले मामले में भी। लेकिन फिर भी क्या उसके घर की, समाज की कोई महिला निकल के आई? माँ निकली हो, पत्नी निकली हो, बेटी निकली हो, कहा होगा कि हम इसे अपना पिता नहीं मानते, हम इसे अपना पुत्र नहीं मानते, हम इसे अपना पति नहीं मानते, या हम जो है ऐसे शख्स के साथ नहीं रहना चाहते, हम इसका बाइकाट करते हैं, या हम मरने के बाद इसके शव को देखना नहीं चाहेंगे, इसकी शक्ल नहीं देखना चाहेंगे, इसका अंतिम संस्कार भी नहीं करेंगे। किसी ने कहा? क्यों नहीं कहा? यही सवाल पैदा होता है। सीतापुर लेके चलते हैं आपको, उत्तर प्रदेश में ही आता है। स्वामी चिन्मयानंद महाराज का नाम आया, उस लड़की से तेल मालिश करा रहे थे और ना जाने क्या क्या करा रहे थे। हालांकि बाद में पुलिस ने उसी लड़की को उल्टा फंसाने की पूरी पूरी कोशिश की, तमाम चीज़ें सामने निकल के आई। हो सकता है उसमें उस लड़की की गलती भी हो, लेकिन इससे क्या आप इनकार कर सकते हैं कि उस लड़की का उत्पीड़न हुआ, यौन उत्पीड़न हुआ, सेक्सुअल हरासमेंट हुआ, इससे इनकार कर सकते हैं? कौन निकला? क्या चिन्मयानंद की माँ निकली हो, पत्नी निकली हो, बेटी निकली हो, या समाज निकला हो? क्या हम चिन्मयानंद का बाइकाट करेंगे? अरे साहब, यहाँ तो जो राम रहीम है, जो रेप का आरोपी साबित हो चुका, सजा मिल चुकी है, पत्रकार की हत्या में आ, सजा मिल चुकी है, उसे पिताजी कहा जा रहा है। यहाँ तो आसाराम बापू कहा जा रहा है उसको अभी भी, जो कि दोषी साबित हो चुका, सजा काट रहा है, लेकिन उसको बापू कहा जा रहा है। चलिए, वो तो धर्मगुरु हैं, उनका एक नशा हो सकता है, लेकिन इन लोगों के बारे में तो क्लियर होना चाहिए। जैसे आप देखिए कठुआ, कठुआ में क्या हुआ, आठ साल की उस मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी की गई, कई दिनों तक बंधक बनाकर नशीला इंजेक्शन दे देकर उसके साथ कई लोगों ने हैवानियत की। पुलिस का एक अफसर, जिसे स्पेशल पुलिस ऑफिसर कह सकते हैं, वो भी दरिंदा निकला, वो भी उसके साथ हैवानियत कर रहा था। अदालत पठानकोट की उनको दोषी ठहरा चुकी है सब लोगों को। मैं कह रहा हूं चलिए, जब तो आरोप लगे तब मत बोलिए, अब तो दोषी ठहरा दिया गया। क्या उसके परिवार की या उस परिवार की कोई महिलाएं सामने आई हों, कहा मैं इसे बाप नहीं मानती, मैं इसे अपना बेटा नहीं मानती, मैं इसे अपना पति नहीं मानती, कोई एक महिला सामने आई हो? नहीं आई, बल्कि उल्टा किया गया।
के हाथों में तिरंगा लेकर भारत माता की जय के नारे लगाते हुए उसके बचाव में रैलियां निकाली। बीजेपी के बगैरत बेशरम नेता, विधायक और मंत्री उन रैलियों में शामिल हुए। तो ये क्या दिखाता है कि उनके पास बहुसंख्यकवाद है, कि ताकत है, हम तो कहेंगे ऐसे, और इनके पास अल्पसंख्यकवाद है, इन्हें पता है कि हम और फंस जाएंगे, चलो ये बोलते हैं। तो क्या मजबूरी में हो रहा है या शौक में हो रहा है, ये आप लोगों को खुद तय करना पड़ेगा। हमारा काम है आपके सामने तस्वीर रखने का। अभी बात कर लेते हैं इसकी हाथरस वाले मामले की। हाथरस वाले मामले में पंचायतें चल रही हैं, तमाम तरीके की चीज़ें उभर रही हैं। क्या कोई आरोपियों के परिवार से कोई महिला आके इतना ही कह दे अगर दोषी है तो, अरे इतना ही बोल दो कि अगर दोषी है, वो तो कह रहे दोषी है ही नहीं हमारा, हमारे ने किया ही नहीं है। चलो सरकार की बात कर लें, सरकार कह रही है, पुलिस कह रही है भैया गैंगरेप ना हुआ, हत्या तो हुई। अरे हत्या में ही बोल दें कि हमारे लोगों ने एक दलित बेटी की हत्या कर दी, उसकी ज़िंदगी छीन ली, उसके जो सपने थे सब कुछ खत्म कर दिए, परिवार को एक ऐसा दर्द दे दिया ज़िंदगी भर टीस करता रहेगा। उसी पे आके बोल लें कि हम हत्यारे पति के साथ, हत्यारे बेटे के साथ, हत्यारे पिता के साथ नहीं रहेंगे या हम उसका बाइकाट करते हैं, क्यों नहीं बोल रहे हैं? यही सवाल है और इसी सवाल के साथ आपको छोड़े जा रहा हूं, आप भी जवाब दीजिएगा इसी सवाल के साथ। खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।